नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, मैं हूँ Raghubhai M Patel, Shah S D high school Kukarwada, कक्षा नौ, विषय hindi के प्रथम काव्य आराधना के स्वाध्याय में मैं आपका स्वागत करता हूँ। तो स्वाध्याय का पहला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए। कवि, पहला प्रश्न, कवि नित्य कैसी आराधना चाहते हैं? कवि नित्य अर्थात हमेशा ऐसी आराधना चाहते हैं कि जिनमें, जिसमें सत्य, सुंदर और मांगल्य की भावना हो। दूसरा प्रश्न, कवि कैसी मनोकामना चाहते हैं? कवि दुखी लोग लोग दुख से मुक्त हो जाए अर्थात छुटकारा मिल जाए ऐसी मनोकामना चाहते हैं। तीसरा प्रश्न, कवि दुर्बलों के रक्षणार्थ किसकी साधना चाहते हैं? उत्तर है, कवि दुर्बलों के रक्षणार्थ पौरुष की साधना चाहते हैं। कवि किसकी अभ्यर्थना करते हैं? कवि सबके जीवन में नया प्रकाश आने की अभ्यर्थना करते हैं। कवि कैसी बंधुता की कामना करते हैं? उत्तर, कवि ऐसी बंधुता की कामना करते हैं जिसमें सब स्वतंत्र होकर भी भाईचारे की भावना से जुड़े हो। दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच या छह वाक्य में लिखिए। उसमें पहला प्रश्न है, कवि कैसे मांगल्य की आराधना करते हैं? मांगल्य अर्थात सबका कल्याण। कवि चाहते हैं कि सब लोग सत्य के मार्ग पर चले, सबके मन में सुंदर विचार आए और सब एक दूसरे के कल्याण या हित के बारे में सोचे। इस तरह कवि सबके कल्याण, सबकी हित की कामना करते हुए मांगल्य की आराधना करते हैं। दूसरा प्रश्न, कवि के अनुसार किसके दुख दूर होने चाहिए? उत्तर, कवि के अनुसार लोगों के जीवन में तरह तरह के दुख है। इन दुखों से छुटकारा पाने का उन्हें कोई मार्ग नहीं सूझता। उन्हें दूसरों की सहानुभूति भी नहीं मिलती।
वे स्वयं अपने दुखों से मुक्त नहीं हो सकते, ऐसे उपेक्षित और असहाय लोगों के दुख दूर होने चाहिए। तीसरा प्रश्न, कवि की क्या अभ्यर्थना है? उत्तर, कवि चाहते हैं कि मनुष्य के जीवन में नया प्रकाश आए, नई चेतना का अनुभव करे, उसके हृदय में सुंदर और नए विचार हो, उसकी सभी आशाएं पूरी हो, वह मनुष्य की मनुष्यता की पूजा करे, सब लोग धैर्यवान बने, ऐसी कवि अभ्यर्थना चाहते हैं। चौथा प्रश्न, कवि भेदों को नाश करने की बात क्यों करते हैं? उत्तर, संसार में विज्ञान ने बहुत उन्नति या प्रगति की है, फिर भी आज हम देखते हैं कि दुनिया में या संसार में ऊंच नीच का भेदभाव, जाति पाति का भेदभाव, अमीर गरीब का भेदभाव और रंग का भेदभाव यानी काले गोरे का भेदभाव, इन भेदभाव के कारण मानव समाज में ईर्ष्या, द्वेष और संघर्ष बढ़ा है। इनके कारण मानव एकता में बाधाएं आती है और हमारा विश्व बंधुत्व का सपना पूरा नहीं होता। इसलिए कवि इन भेदों को नाश करने की बात करते हैं। आगे प्रश्न तीन, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। आशय स्पष्ट करना यानी भावार्थ समझाना। परीक्षा में दो अंक की ये पंक्तियाँ पूछी जाती है। तो पहली पंक्ति है, देह मंदिर चित मंदिर एक ही है प्रार्थना, सत्य सुंदर मांगल्य की नित्य हो आराधना। तो प्रस्तुत पंक्ति आराधना काव्य में से ली गई है, जिसका कवि है वसंत बापड़। कवि वसंत बापड़ बहुत ही उदार हृदय और ऊंची दृष्टि के कवि है। उसके चित्त और देह की बस एक ही प्रार्थना है, चित्त और देह की एक ही प्रार्थना है कि लोग अच्छे कर्म करें, सत्य के मार्ग पर चले, उनके हृदय में शुभ और सुंदर भावनाएं हो, लोग अपना स्वार्थ छोड़कर सबके हित यानी कल्याण की बात करें, ऐसी भावना इस पंक्ति में कवि ने बताई है। दूसरी पंक्ति, भेद सभी अस्त होवे वैर और वासना, मानवों की एकता की पूर्ण हो कल्पना, मुक्त हम चाहे एक ही बंधुता की कामना।
आज संसार में अनेक प्रकार के भेदभाव फैले हुए हैं, जैसे कि वर्ण भेद, जाति भेद, रंग भेद और धर्म के नाम पर भेदभाव, ऐसे अनेक प्रकार के भेदभाव फैले हुए हैं। इन भेदभाव के कारण ईर्ष्या, द्वेष, ऊंच नीच का अंतर बना है। इसलिए मानव जाति में एकता नहीं रहती। संसार में अशांति और संघर्ष का कारण ये तरह तरह के भेद ही है। जब इन भेदों का नाश नहीं होगा तब तक मनुष्य जाति एक नहीं बन सकती। आगे चौथा प्रश्न है, काव्य पंक्तियों को पूर्ण कीजिए। काव्य पंक्ति पूर्ण करना ये दो अंक की परीक्षा में पूछी जाती है पंक्तियाँ। ये काव्य मुखपाठ भी है, आपको कंठस्थ भी करना होगा। इस तरह की काव्य पंक्तियाँ परीक्षा में पूछी जाती है। देह मंदिर चित्त मंदिर एक ही है प्रार्थना, सत्य सुंदर मांगल्य की नित्य हो आराधना। दुखियारों का दुख जाए है यही मन कामना, वेदना को परख पाने जगाए संवेदना। दुर्बलों के रक्षणार्थ पौरुष की साधना। दूसरी पंक्ति, जीवन में नव तेज हो, अंतरंग में भावना, सुंदरता की आस हो, मानवता की हो उपासना। शौर्य पावे धैर्य पावे यही है अभ्यर्थना, भेद सभी अस्त होवे वैर और वासना। मानवों की एकता की पूर्ण हो कल्पना, मुक्त हम चाहे एक ही बंधुता की कामना। पांचवा प्रश्न, विरुद्धार्थी शब्द लिखिए। पहला है दुख तो सुख, जीवन उसका विरोधी शब्द है मृत्यु, सत्य असत्य, सुंदर असुंदर अथवा कुरूप, अस्त तो उदय। इनके अलावा विद्यार्थी मित्रों, परीक्षा में भाववाचक संज्ञा, विशेषण संज्ञा, कर्तृवाचक, पर्यायवाची, मुहावरे, कहावत आदि पूछा जाता है। तो यहाँ हम विशेषण के कुछ वाक्य देखकर समझने का प्रयास करते हैं। विशेषण संज्ञा, निम्नलिखित वाक्य में से विशेषण संज्ञा बताइए। आपके, आपको परीक्षा में वाक्य दिए जाते हैं, उनमें से विशेषण आपको खोजना है। जैसे पुजारी ने भगवान को पूज्य भाव से फल फूल चढ़ाए, इस काव्य में विशेषण है पूज्य। पुजारी कैसे भाव से फूल चढ़ाते हैं? तो पूज्य भाव से। तो पूज्य पुजारी के भाव की विशेषता बताते हैं। दूसरा वाक्य, देहाती युवक रास्ते से गुजर रहा है। कैसा युवक रास्ते से गुजर रहा है? तो देहाती। देहाती ये युवक की विशेषता बताता है, इसलिए देहाती विशेषण संज्ञा है। अब भाववाचक संज्ञा के दो वाक्य देखते हैं। भाववाचक संज्ञा में भी वाक्य दिया जाता है, उनमें से भाववाचक शब्द आपको खोजना है। पहला वाक्य, एक दूसरे के दुखों को समझकर लोग सहायता करें। सहायता यहाँ भाववाचक संज्ञा है। हमें मानवता को ऊपर उठाने के लिए प्रयत्नशील होना चाहिए। इस वाक्य में मानवता भाववाचक संज्ञा है। अब तीसरा कर्तृवाचक संज्ञा वाक्य है, दुर्बलों के रक्षक साहस करने वाले लोग होते हैं। यहाँ पर रक्षा शब्द क्रिया है, जो रक्षा करता है उसे रक्षक कहते हैं, यानी क्रिया के कर्ता को कर्तृवाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे शिकार, तो उसका कर्तृवाचक संज्ञा शिकारी, जो शिकार करता है वो शिकारी। सेवा, जो सेवा करता है उसे सेवक कहते हैं। आराधना, जो आराधना करता है उसे आराधक कहते हैं। तो शिकारी, सेवक, आराधना ये शब्द कर्तृवाचक के हैं। इस तरह कर्तृवाचक संज्ञा बनाई जाती है। धन्यवाद विद्यार्थी मित्रों।